ऐस्मय आप जानते हैं जब भारत चांटवे सपने देख रहा था जाने के लिए तो उसमाश्य साइकेल से रहा था राकेट का सामन राकेट लांचेर के सारी मशीने साइकेल carbon тогда रही थी रास्ते नहीं थे पकडंडियां थी और उसी परकार ये पानी की टेंकी देखिए बन रही है कि बहुत कत के बाद इहां पर समस्या है और इतनी बड़ी टेंकी बनेगी चार गाउं में पानी की सपलाई होगी और इसको बनाने के लिए पानी टेक्टर से आ रहा है आप देख सकते हैं कितने मेहनत के बाद एक सपना साकार होता है और लोग बाद में कहते हैं कि इन्होंने तो बहुत प्रगति की है कितने मेहनत करनी पड़िए यह कोई नहीं जान तेक, कितने वरसों की तपस्थिया, कितने वर्सों से उसका बिलूप्रिंट तैयार किया जाता है, खा का तैयार कितने इंजीनियर लगते हैं, डिजाइन तैयार करने में, उसके बाद तब जाके एक जफल प्रोजेक्ट वर्याता है और उसी प्रकार देश में तरकार ने हर घर में नल से पानी पहुचाने का सहा है उसी के संदर में बड़ी बड़ी टंकियां गाओं में बन रही है आप देख सकते हैं बन रही है टंकी और उसके कंस्ट्रक्शन के लिए जो पानी के आउसकता होगी वो ट्रेक्टर में लटके जा रहा है ऐसा देखने के बाद हमको समझ में वहीं यह चीज याद आई कि साइ और विकास होगा तो समस्याएं आएगी मेहनत करनी ही पड़ेगी इसलिए हम लोग बहुत मेहनत करके विकास को आगे बढ़ा रहे हैं देश प्रक्ति पे जा रहा है हम किसान है और टूब विल चलाएंगे लाइन कट गई थी विजली तो अब पानी हमको भेजना फिर पानी हम भरने वाले हैं और यह देखिए पानी पहुंच जाएगा फिर जब पानी टंकियों में भर जाएगा तब यह पानी आप देख सकते हैं ट्रेक्टर तक जाएगा पानी ट्रेक्टर पर आ रहा है धीरे धीरे आ जाएगा और इस प्रकार जब पानी भर जाएग तो यह पानी जाएगा उस बनने वाली बड़ी सी टंकी पर जो पांच गाओं वे और साथ गाओं तक भी पानी दे सकती है लेकिन आज उसको जरूरत है तो आज बाल्टियों से डिब्बों से इस तरीके से पानी महां भेजा जा रहा है और पानी जाएगा तो इतनी बड़ी टंकी महत्वा कांची योजना तयार होगी और हर घर में नल से पानी मिलेगा धन्यवाद मैं संजीव सिंग पटेल फार्मर्स फैमिली यूट्यूब चैनल से आप लोगों को पुराने दिनों से लेकर नए दिनों तक कि कई जानकारियों के साथ मैं पस्तित रहूंगा धन् धन्युक्ष झाल खragने के मिलेगा खिरियों को ब टू여दीर कोacesे रहो कि वा